वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूं कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि नई जो आने वाली कहानी है उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। राधे राधे, नमस्कार। आप सबका आपके ही अपने चैनल पर हार्दिक हार्दिक स्वागत, अभिनंदन, शुभ आशीर्वाद। आज मैं आपको एक बहुत ही प्राचीन और सच्ची कहानी सुनाने जा रही हूं। कहते हैं कि नर नारायण जो है, आप जानते हो नर नारायण भगवान का अवतार है। नर अर्जुन को कहते हैं और नारायण किसको कहते हैं? भगवान कृष्ण को। ये दोनों जो है एक बार जा रहे थे तो अचानक जो है भगवान कृष्ण के मुख से राम का नाम निकल गया। तो अर्जुन ने पूछा कि हे प्रभु, ये राम कौन है? राम की महिमा क्या है? अब भगवान कृष्ण उसको किस प्रकार समझाते हैं, तो ये कहानी मैं आपको सुना रही हूं। अगर आपको समझ में आ जाए, यानी कि अंत में जब तक मैं ना बताऊं तो आप बीच में कमेंट कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको क्या समझ में आया, वरना अंत में अर्जुन समझ नहीं पाया था, उसको समझाया गया था। तो कहानी शुरू कर रही हूं, उससे पहले ये कह रही हूं कि अगर आपको मेरी कहानी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक और शेयर करना, और आज की कहानी में कमेंट तो बहुत ही ज़रूरी है, और बेल आइकन को बटन को जरूर दबाना ताकि अगली कहानी का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। अब अर्जुन जो है वो कृष्ण से पूछ रहे हैं कि राम नाम की महिमा क्या है, आप ये बता दें। कहते ना, एक था नर और एक नारायण, दोनों रथ पर जाते थे। ये है कहानी बिल्कुल सच्ची, ऋषि मुनि यूं गाते थे। ऋषि मुनियों ने ये कहानी जो है सुनाई हुई है। अब अर्जुन के पूछने पर कृष्ण ने कहा, ठीक है अर्जुन, मैं तुम्हें बताता हूं, तुम थोड़ी दूर आगे चलो। वो आगे चले, उन्होंने देखा कि सामने एक मुर्गा बैठा हुआ है, दाना चुग रहा है। कृष्ण ने कहा, अर्जुन अब तुम रथ से उतरो और उतरकर इस मुर्गे से पूछकर आओ कि राम की महिमा क्या है।
अर्जुन ने कहा, महाराज आप क्यों नहीं बता देते, इस मुर्गे के पास मुझे क्यों भेज रहे हो? कृष्ण ने कहा, जाओ तो सही, पूछ के तो आओ। तब अर्जुन जो है कृष्ण का कहना मानकर उस मुर्गे के पास जाते हैं और उसके कान में कहते हैं कि बताओ राम नाम की महिमा क्या है। जैसे ही राम का नाम सुना मुर्गे ने, तुरंत उसने प्राण त्याग दिए। अब तो अर्जुन बहुत ही उदास हो गया, पश्चाताप करने लग गया, कहता कि देखो इसकी हत्या का पाप मेरे सिर पर लग गया, अब मैं क्या करूं। बेचारा दीनहीन आता है भगवान कृष्ण के पास, कहता है कि हे केशव, ये तुमने क्या कर दिया, मुझ पर तो मुर्गे की हत्या का पाप लगा दिया। कृष्ण भगवान ने कहा, तुम चिंता मत करो, ये तो दैव योग से भाग्य में जो लिखा होता है वही होता है। चलो, तुम्हें समझ में नहीं आया राम नाम की महिमा, वो कहता नहीं आया, तो चलो आगे चलो। अब वो आगे अगले गांव में जाते हैं। अगले गांव में गए तो देखा कि एक गाय खड़ी थी, एक बछड़ा कुछ ही दिनों का था, दूध पी रहा था गाय का। अब कृष्ण भगवान ने फिर अर्जुन से कहा, अर्जुन रथ से उतरो और इस बार बछड़े से पूछ कर आना, इसके कान में बोलना धीरे से, वो तुम्हें बताएगा। अब क्या करता अर्जुन बेचारा उतरा गया, जैसे ही बछड़े के कान में राम का नाम बोला, तुरंत उसने भी वही तड़प तड़प कर प्राण त्याग दिए। अब तो उसने बहुत ज्यादा पश्चाताप किया अर्जुन ने, कहते हैं कि दो दो हत्याओं का पाप जो है वो मुझे लग गया, हे प्रभु मैं क्या करूं। सोचता सोचता भगवान कृष्ण के पास आता है। भगवान कृष्ण ने पूछा कि अर्जुन पता चला तुम्हें राम नाम की महिमा क्या है? कहता नहीं केशव, मुझे पता नहीं चला, एक और हत्या का पाप जो है वो मेरे सिर पर लग गया। भगवान कृष्ण ने कहा कोई बात नहीं, आगे चलते हैं। उसने कहा प्रभु ये क्या कर रहे हो, आप ही बता दो, राम नाम की महिमा क्या है, आप बता तो रहे नहीं हो, बल्कि मुझे ये खेल खिलाए जा रहे हो। कृष्ण ने कहा अर्जुन चलो तो सही। अब वो बहुत दूर एक राजा के नगर में गए। वहां के राजा का एक राजकुमार था। वो क्या था, अंधा भी था, गूंगा भी था, बहरा भी था, बीमार भी था, बहुत ही दयनीय उसकी दशा थी। अब वो क्या करता, वहां पहुंच तो गया। अब कृष्ण ने कहा कि जाओ, जो राजा का राजकुमार है तुम उसके कान में धीरे से पूछना, वो तुम्हें बताएगा। अर्जुन ने कहा महाराज सुना है कि वो तो अंधा गूंगा बहरा है, वो बोल ही नहीं सकता, वो मुझे क्या बताएगा। कहा तुम जाओ तो सही, वो तुम्हें बताएगा। अब जो है अर्जुन गया तो राजा के महल में तो ऐसे किसी को प्रवेश करने ही नहीं देते हैं, ऐसे कोई कैसे जा सकता है। तो उन्होंने दूतों से कहा, सेवक खड़े थे, द्वारपाल खड़े थे, तो जाकर कहा कि जाओ कहो कि एक जो है व्यक्ति आया है और वो तुम्हारे पुत्र से मिलना चाहता है। जब दूतों ने जाकर राजा को कहा, राजा ने कहा नहीं, मेरे पुत्र से कोई नहीं मिल सकता। तब अर्जुन ने बहाना बनाया, कहता कि मैं जो है एक वैद्य हूं, चिकित्सक हूं, तुम्हारे राजकुमार को अगर देखूंगा तो तुम्हारा राजकुमार ठीक हो जाएगा, अगर कोई दवा की जरूरत पड़ी तो मैं उसके लिए दवा भी बना दूंगा। जब उसने ऐसा कहा तो राजा प्रसन्न हो गया, तो कहा चलो बुलाओ उस युवक को। अब वो अंदर उसको बुलाया जाता है, चारों तरफ लोग उसके राजकुमार के खड़े हैं, रानियां भी खड़ी हैं, दासियां भी खड़ी हैं। वो युवक जाता है और उसके कान के पास जाकर पूछता है कि राम नाम की महिमा क्या है। जैसे ही उसने राम का नाम बोला, वो राजकुमार बुरी तरह से तड़पने लग जाता है, हाथ पैर कांपने लग जाते हैं, लंबी लंबी सांसें लेने लग जाता है, सब लोग घबरा जाते हैं। अर्जुन तो खुद डर जाता है कि अब क्या होगा। अभी तक आप सबको अगर राम नाम की महिमा पता चल गई हो तो यहां पर कमेंट कर देना, उसके बाद नहीं। जब वो तड़पने लगा तो तुरंत जो है फिर धीरे धीरे नॉर्मल हो गया, साधारण गति में आ गया, उसके आंखें मिल गई, आंखों से देखने लग गया, कानों से सुनने लग गया, मुंह से बोलने लग गया और अर्जुन की तरफ देख कर कहता है कि हे अर्जुन, तुम मेरे पीछे क्यों पड़े हो? क्या तुम्हें राम नाम की महिमा समझ में नहीं आई? अर्जुन को तो अभी तक नहीं आई थी। अर्जुन ने कहा नहीं पुत्र, तुम ही बता दो, मुझे तो समझ में नहीं आई। अब राजकुमार बताता है, कहता है कि हे अर्जुन सुनो, पहले मैं मुर्गा था, जैसे ही तुमने मेरे कान में राम का नाम लिया, मेरा तुरंत उस योनि से उद्धार हो गया।
फिर मेरे पाप कर्म कुछ बचे हुए थे, मुझे बछड़े का जन्म लेना पड़ा। जैसे ही बछड़े के रूप में मैं था, तुमने मेरे कान में राम का नाम बोला, मैंने तुरंत प्राण त्याग दिए। पता नहीं अभी भी मेरे कितने खोटे कर्म बाकी थे। मुझे राजकुमार का जन्म तो मिला, लेकिन गूंगा बहरा अंधा बना दिया, बीमार बना दिया। अब जब तुमने राम का नाम मेरे कान में लिया तो देखो मैं कितना सुंदर राजकुमार बन गया हूँ। अब मैं देख सकता हूँ, सुन सकता हूँ, बोल सकता हूँ, मुझे कितना ज्ञान हो गया है। ये है भगवान राम के नाम की महिमा। अब तो अर्जुन पानी पानी हो गया कि मुझे ये चीजें समझ में क्यों नहीं आई। वो गया भगवान कृष्ण के पास और कहता, हे प्रभु, आपकी लीला अपरंपार है, वो आप ही जानते हैं, अब मैं सब कुछ समझ गया। तो देखो, जिस राम का नाम लेने से व्यक्ति के सभी पाप नष्ट हो जाते हैं, ये पशु पक्षियों की योनियां भी खत्म हो जाती हैं, उन्हें इन योनियों में कष्टों का सामना नहीं करना पड़ता, और वही नाम भगवान का हम मनुष्य जीवन पाकर भी नहीं लेते हैं। कलयुग में तो भगवान राम के नाम का बहुत ही ज्यादा महत्व है। अगर आप सच्चे मन से एक सेकंड के लिए भी भगवान का स्मरण कर लेते हैं तो भगवान आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण कर देते हैं। जय श्री राम।